नमो नारायण, नमो नारायण। जय गौ माता, वंदे मातरम। भारती को प्रणाम और हृदय से ओम शम शनिश्चराय। दर्शकों, मित्रों, साथियों, आज की दाती gurumantra में हृदय से आपका स्वागत। मित्रों, साथियों, हर व्यक्ति शांति चाहता है, हर व्यक्ति सुख चाहता है और सुख और शांति पाने के लिए व्यक्ति भटकता है, सारे काम करता है, सारी मेहनत करता है, लेकिन वास्तव में जीवन की शांति चाहिए, भीतर में संतुलन चाहिए, तो बाहर की जो खोज है वो व्यर्थ की है, क्योंकि बनाने वाले ने, परमपिता परमात्मा ने हमारी जीवन का जरूरत का सामान जो शांति है, जो भीतर की शांति का है, वो बाहर नहीं भीतर रखा हुआ है। घट में प्रकट हो जाए ये कार्य करना चाहिए। गुरु महाराज जी की दया से होता है साथियों। सदगुरु मिले तब कुछ फूल खिले। सदगुरु भीतर के राह को बताता है, गुरु महाराज भीतर जाने का राह बताता है। और जब गुरु महाराज जी ज्ञान दे दे तो ज्ञान लेने से कुछ नहीं होता है। निरंतर नाम भजन के बिना ज्ञान कहीं काम नहीं आता है। नाम का भजन करो और निरंतर करो, जब अवसर जब मौका मिले नाम सुमिरन करो, भला होगा। नमो नारायण। आज की दाती gurumantra में बात करते हैं 26 सितंबर 2024 की राशिफल और पंचांग की। राशिफल पे आऊं उससे पहले आज का पंचांग आश्विन मास कृष्ण पक्ष की नौमी विक्रम संवत 2081, आश्विन मास की 11 प्रविष्टि, सप्तम उन्नीस सौ छियालीस आश्विन 4, तद अनुसार गुरुवार 26 सितंबर 2024। सूर्यकांत तिथि नौमी है। तिथि का जो समाप्ति काल है वो दोपहर बारह बजकर पच्चीस मिनट, अगली तिथि दसवीं होगी। सूर्यकालीन योग परिघ योग है। योग का जो समाप्ति काल है वो, वो रात्रि ग्यारह बजकर इकतालीस मिनट तक अगला योग शिव होगा। सूर्यकालीन करण घर करण, करण का समाप्ति काल दोपहर बारह बजकर पच्चीस मिनट, अगला करण वणिज होगा। सूर्यकालीन नक्षत्र पुनर्वसु नक्षत्र, नक्षत्र स्वामी बृहस्पति देव। नक्षत्र का जो समाप्ति काल है रात्रि ग्यारह बजकर चौंतीस मिनट, अगला नक्षत्र पुष्य होगा, नक्षत्र स्वामी शनिदेव। यानी बृहस्पति देव के नक्षत्र में चंद्रदेव का संचरण और चंद्रदेव मिथुन राशि में। बारह राशियों पर इसका क्या प्रभाव पड़ेगा मैं आपके राशिफल की चर्चा करूंगा, लेकिन उससे पहले आज के ग्रह योग। प्रातःकालीन लगन कन्या लगन है। कन्या राशि में सूर्यदेव, बुध देव और केतु देव है। मिथुन राशि में चंद्रदेव और मंगल देव है। वृषभ राशि में बृहस्पति देव है। तुला राशि में शुक्रदेव है। कुंभ राशि में शनिदेव और मीन राशि में राहु देव। यह ग्रहों का संचरण और इसी आधार पर 26 सितंबर 2024 का मैंने राशिफल लिखा है। आज का जो अभिजीत मुहूर्त है सुबह ग्यारह बजकर अड़तालीस मिनट से लेकर दोपहर बारह बजकर छत्तीस मिनट तक रहेगा। अभिजीत मुहूर्त की जो अवधि है वो 48 मिनट की है और ये 48 मिनट आज के दिन कोई भी शुभ कार्य करने के लिए सबसे उत्तम मुहूर्त है। कोई भी नया और शुभ कार्य जिस कार्य में चिरकाल तक लाभ लेना उसे अभिजीत मुहूर्त में करें और अभिजीत मुहूर्त भगवान श्री हरि को अति प्रिय है। मित्रों साथियों, किसी भी शुभ कार्य को करने के लिए चौगड़ियों का अपना महत्व है। शुभ का चौगड़िया, लाभ का चौगड़िया और अमृत के चौगड़ियों में यदि आप शुभ कार्य संपन्न करेंगे तो आपके लिए अच्छा रहेगा। दोपहर बारह बजकर बारह मिनट से लेकर दोपहर एक बजकर बयालीस मिनट तक लाभ का चौगड़िया रहेगा। दोपहर एक बजकर बयालीस मिनट से लेकर दोपहर तीन बजकर बारह मिनट तक अमृत का चौगड़िया रहेगा। शाम चार बजकर बयालीस मिनट से लेकर शाम छह बजकर तेरह मिनट तक शुभ का चौगड़िया रहेगा। आज का जो राहु काल है वो दोपहर डेढ़ बजे लेकर तीन बजे तक है। राहु काल के दौरान शुभ कार्य करना, सौदा करना, पूंजी निवेश करना अनुकूल और उचित माना नहीं गया, ऐसी सलाह मेरी और मर्जी आप। यात्रा दक्षिण दिशा की ठीक रहेगी और आज के दिन यात्रा पे जाने से पूर्व साबुत जीरा चबाते हुए यात्रा पे निकलेंगे तो कष्ट कम आएगा। फिर दर्शकों मित्रों साथियों, समय साधन परिस्थितियां और काल में बहुत परिवर्तन आया है। इस समय यात्रा के अति आधुनिक साधन है, इसलिए किसी भी दिशा में यात्रा करें, मेरा प्रतिबंध आपके ऊपर नहीं। हाँ, जब आप यात्रा के लिए आप घर से बाहर निकले तो पहले सात कदम दक्षिण दिशा की ओर जाए, इष्ट देवता, कुल देवता, पितृ देवता का ध्यान करते हुए मंगलमय यात्रा की कामना के साथ राइट टर्न लीजिए और यात्रा पे जाएंगे तो कष्ट कम आएगा। नमस्कार मित्रों, लेकिन मैं आपसे जानकारी देना कि ये जनरल प्रोडक्शन है। आप अपने बारे में कुछ जानना चाहते हैं, आप अपनी जन्म कुंडली को दिखाना चाहते हैं, क्योंकि आपके बारे में सही जानकारी आपकी जन्म कुंडली से मिलेगी। तो मेरा निवेदन है, नीचे नंबर आ रहे हैं, इन नंबरों पर संपर्क करके आप मेरे से संपर्क स्थापित कर सकते हैं। अवश्य मैं आपको सहयोग करूंगा। हाँ, जो फोन उठाएंगे वो आपसे कहेंगे कि गुरु महाराज जी से, daati maharaj से बात करनी है तो आपको गौ सेवा करनी होगी। मित्रों और साथियों, मेरा संपूर्ण जीवन गौ, गौ सेवा के लिए, मेरी गायें सुखी रहे, मैं ये कार्य करता हूं। समयकाल परिस्थितियां हमेशा एक सी नहीं रहती साथियों। मेरी आर्थिक स्थिति इस समय थोड़ी सी कमजोर है और मेरे पास गायें हैं, मेरी गायें सुखी रहे, मैं आप लोगों की सेवा में हूं। तो ये मेरा आदेश भी लोगों को है कि लोगों से कहिएगा गायों की सेवा करें। तो जो लोग आपको फोन पर कहते हैं कि गायों की सेवा करें तो उसको अदरवाइज मत लीजिएगा, ऐसा मेरा ही निर्देश है। लेकिन मैं धन कमाना नहीं चाहता हूं, नहीं मुझे धन चाहिए। वर्तमान परिस्थितियों को देखते हुए मेरी गायें सुखी रहे, मैं आपसे निवेदन कर रहा हूं, बाकी आपकी मर्जी। मेरा एक छोटा सा निवेदन है मित्रों साथियों, आप सभी लोग शनिधाम का जो नंबर है, गौशाला का नंबर है, उस पर आप फोन करते हैं। जो लोग वहां काम करते हैं उनका ऑफिस का अपना एक टाइम है। आपके फोन जो उठाए जाएंगे वो सुबह 9 बजे से लेकर शाम 8 बजे के बीच में उठाए जाएंगे। इसलिए मेरा निवेदन है कि 8 बजे के बाद आप फोन नहीं करें। आपके फोन इस बात की फिर वहां जानकारी आपको कोई नहीं देगा। तो जो भी जो शनिधाम के नीचे नंबर आ रहे हैं गौशाला के, इन नंबरों पर संपर्क जो होगा वो सुबह 9 बजे से लेकर शाम 8 बजे तक की होगा, इस बात का ध्यान रखिएगा। फिर दर्शकों मित्रों साथियों, 26 सितंबर आपका जन्मदिन या फिर शादी की सालगिरह, तो मेरी ओर से आपको हार्दिक शुभकामनाएं। आपका जीवन खुशियों से भरा रहे, शनिदेव के श्री चरणों में मेरी प्रार्थना।
26 सितंबर आपका जन्मदिन या फिर शादी की सालगिरह, तो जो उपाय बताने जा रहा हूं ये उपाय पूरे वर्ष भर आपको लाभ और सफलता देगा। यदि आपकी शादी की सालगिरह है तो पति पत्नी दोनों इस उपाय करें। अगर आपका जन्मदिन है तो इस उपाय को आप स्वयं खुद करें। आज सर्वप्रथम ब्रह्म मुहूर्त में साढ़े तीन से साढ़े पांच के बीच में पीपल के वृक्ष के नीचे चौमुखा सरसों का तेल का दीपक और शमी वृक्ष के पेड़ के नीचे चौमुखा सरसों का तेल का दीपक जलाना अति उत्तम और लाभ का संकेत है। यह अद्भुत है। जब आप मौका मिल जाए पीपल के पेड़ के नीचे शमी वृक्ष दीपक जलाने के बाद, तो वहां 108 बार यानी एक माला ओम नमो भगवते रुक्मणी वल्लभाय स्वाहा इस मंत्र की 3 माला जाप कर लें। संपूर्ण कष्ट परेशानी से छुटकारा मिलेगा और जीवन खुशियों से भरा रहेगा। आज भगवान शनिदेव के मंदिर जरूर जाएं, शनिदेव की मूर्ति का स्पर्श करें, चरणों में स्पर्श, चरणों में सरसों का तेल अर्पित करें। सुधाश्रम में वहां बैठकर ओम ह्रीम सूर्यपुत्राय क्लीं कृष्णाय नमः इस मंत्र की श्रद्धानुसार माला का जाप करें। आज गरीब को भोजन और वस्त्रों का दान देंगे तो आपके कष्ट और परेशानी से छुटकारा मिल जाएगा। मित्रों और साथियों, यदि यदि कैरियर, कारोबार, नौकरी, व्यवसाय, समाज और परिवार में अनावश्यक विघ्न, परेशानी और बाधाएं आ रही हो तो आज के दिन यानी शनिवार के दिन ओम शम शनिश्चराय नमो ध्वजनी धामनी चैव कंकाली कले प्रिया कंटकी चा तुरंगी महिषी अजा ओम शम शनिश्चराय सब इस मंत्र का 21 बार जाप करके श्रद्धानुसार उड़द गौशाला में गाय को अपने हाथ से खिलाने से सारी कष्ट, सारी परेशानियां से छुटकारा मिटेगा। नमना उपाय हर शनिवार को करना और साल भर करना है मित्रों। नमना आज के दाती gurumantra में बात करूंगा अब आपके राशिफल की। ये जो राशिफल है आपके चंद्र राशि, आपके नाम राशि पर आधारित राशिफल पुरुषों के लिए भी है, महिलाओं के लिए भी है, बुजुर्गों के लिए, बच्चों के लिए। सबसे पहले बात करूंगा मेष राशि। तीसरे भाव में चंद्रदेव, तीसरे भाव में चंद्रदेव बृहस्पति देव के नक्षत्र में संचर कर सितारों की चल अनुकूलता है, भाग्य साथ देगा, रुके हुए कार्य पूर्ण होंगे, धन लाभ उन्नति के अवसर प्राप्त होंगे, माता पिता का पूर्ण सहयोग मिलेगा, चल अचल संपत्ति की प्राप्ति का संकेत और स्वास्थ्य उत्तर और मन प्रसन्न रहेगा। नौकरी में कार्यक्षेत्र में शुभ फलों की प्राप्ति होगी, अपनी कला और शौक के द्वारा आप आर्थिक लाभ अर्जित करने में सफल होंगे, पढ़ाई में सफलता मिलेगी, विद्यार्थियों को अपने सच का पूर्ण मौका मिलेगा, अपने सपने सच करने का पूर्ण मौका। क्या करें? निज प्रसन्नता के लिए कार्य करें, क्या ना करें स्वार्थ और अहंकार वश कोई कार्य नहीं करें। शुभ अंक एक, शुभ रंग सफेद, भाग्य आपके पचासी परसेंट लाभ का संकेत। मेष राशि वालों प्रातःकाल नित्य कर्म में स्नान उपरांत हनुमान जी की चरण में साढ़े तीन से साढ़े पांच बजे के बीच में 8 गुलाब के पुष्प अर्पित करें, वहीं बैठकर 8 पाठ हनुमान चालीसा करेंगे, पूरा दिन खुशियों से बीतेगा। नमन बात करते हैं वृषभ राशि। दूसरे भाव में चंद्रदेव, दूसरे भाव में चंद्रदेव बृहस्पति देव के नक्षत्रों में संचय करें। कामकाज, कारोबार, नौकरी, व्यवसाय, समाज और परिवार को लेकर उत्तम अवसर और लाभ मिलेगा, धन की प्राप्ति होगी, परिवार में समन्वय अच्छा रहेगा और सामाजिक सरोकार का मौका मिलेगा, लेकिन विशेष कार्य में जल्दबाजी नहीं करें, व्यर्थ की बात विवादों में नहीं पड़ना है।
और पारिवारिक सामाजिक जिम्मेदारियों से मुंह नहीं मोड़ना है, कंधा से कंधा मिलाकर परिवार और समाज के साथ खड़े रहना है। युवा और विद्यार्थी के लिए देश विदेश से शुभ समाचार मिलेंगे। कैरियर, कामकाज, कारोबार, शिक्षा के क्षेत्र में आज उत्तम अवसर के साथ साथ मेहनत, परिश्रम, संघर्ष का पूर्ण फल मिलेगा। क्या करें? वाणी और व्यवहार की अनुकूलता बना के रखें। क्या ना करें? नए लोगों से व्यापारिक दोस्ती नहीं करें। शुभ अंक दो, शुभ रंग भूरा। भाग्य आपके पक्ष में साठ परसेंट लाभ का संकेत वृषभ राशि वालों। प्रातःकाल नित्य कर्म स्नान उपरांत श्रद्धा पूर्वक सत्ताईस मोगरे के पुष्प भगवान शिव के शिवलिंग पर अर्पित करना आपके लिए उत्तम रहेगा। नमन बात करते हैं मिथुन राशि। लगन भाव में चंद्रदेव और लगन भाव में चंद्रदेव बृहस्पति देव के नक्षत्र में संचरित ग्रह गोचर शुभ है। कुटुंब परिवार में सुख और सहयोग बढ़ेगा। अतिथि सत्कार का लाभ मिलेगा। घर में शुभ कार्य संपन्न होंगे। व्यवसाय में उन्नति होगी। कानूनी मुद्दे आपके पक्ष में होंगे। संदेह और परेशानियां खत्म होंगी और नौकरी में उन्नति होगी। जैसे कि घर योगायोग है। आज कैरियर और एजुकेशन में जो मेहनत और परिश्रम है उसका पूर्ण फल आपको मिलेगा। युवा और विद्यार्थियों को कैरियर और एजुकेशन के अच्छे अवसर भी मिलेंगे। क्या करें? सब प्रयासों से कार्य सिद्ध होंगे, इस उपाय को अपना दीजिए। क्या ना करें? कार्य सिद्ध में अनावश्यक फिर बदलना कर। शुभ अंक दो, शुभ रंग नीला। भाग्य आपकी पद्मा अस्सी परसेंट लाभ का संकेत है मिथुन राशि वालों। गणपति को हरी दुर्वा अर्पित करने से दिन सुकून और शांति से बीतेगा। नमन। और बात करते हैं कर्क राशि, लेकिन उससे पहले हर रोज की तरह आज की सुंदर ज्योतिषी सूत्र का आपके सामने चर्चा। वक्री शनि, शनिदेव अपनी राशि में हो, मूल त्रिकोण राशि में हो, उच्च राशि में हो, व्यक्ति यदि जन्मकालीन शनिदेव वक्री है, व्यक्ति बहुत समझदार होगा, दुख पीड़ाओं से घबराने वाला ये व्यक्ति नहीं होगा, हमेशा आशा की किरण की तलाश करेगा, एक समय में कई काम एक साथ करेगा, बहुत योजनाएं बनाएगा। यदि जन्मकालीन शनि वक्री है तो व्यक्ति की जन्म कुंडली व्यक्ति के अकस्मात कार्य पूर्ण होंगे और ऐसा व्यक्ति पुराने और नए दोनों विचारधाराओं का समन्वय लेकर चलेगा। यदि जन्मकालीन शनि वक्री है तो व्यक्ति कम उम्र में आजीविका कमा लेता है, ये मैंने देखा है। हाँ, थोड़ा स्ट्रगल होता है, लेकिन उच्च का हो, स्वराशि में हो, मूल त्रिकोण राशि में हो तो अद्भुत वक्री शनि सफलता देता है। घबराने की कई बार शनिदेव को लेकर घबराइए मत, ये अद्भुत देवता है। नमो नारायण, नमो नारायण, नमो नारायण। आयुर्वेद के इस सुंदर चर्चा में दिल से आपका स्वागत। राशिवासियों, मैंने कहा ना कि मैं कोई डॉक्टर नहीं हूं, लेकिन अनुभव है। ये पचास साठ साल का संतों का प्रसाद है। और संतवाणी अटपटी झटपट लगे न कोई जो झटपट लगे चटपट दर। संतों का आशीर्वाद, उनकी वाणी का अपना एक प्रभाव, जो उन्होंने मुझे बताया वो मैं आपको बांट रहा हूं, इसका लाभ जरूर मिलता है। बहुत से लोग कहते हैं साहब हमारा पेट बहुत खराब रहता है, और पेट खराब रहने की वजह से कहीं ना कहीं कोई ना कोई बीमारी हमेशा हमें लगी रहती है। जो मैं बताने जा रहा हूं, जो ऋषियों का प्रसाद बताने जा रहा हूं, जो मैं बोलने जा रहा हूं, जो बताने जा रहा हूं, मात्र एक बार रोज रात को सोते समय आधा चम्मच इसका इस्तेमाल करना है, आधा चम्मच का प्रयोग करना है। यदि आप कुछ दिन रात में सोते समय आधा चम्मच ये ले लेते हैं तो कभी आपका पेट खराब नहीं होगा, पेट संबंधी कोई परेशानी नहीं होगी, पेट एकदम साफ होगा और चाहे वो कब्ज हो, चाहे गैस हो, चाहे अपच हो, इससे पीछा छूट जाएगा। करना क्या है, मार्केट में कायम चूर्ण मिलता है, या ये बहुत अच्छा चूर्ण है, लेकिन इसको ज्यादा दिन नहीं लेना, तीन से चार दिन ही लेते हैं। कायम चूर्ण ले लीजिए, सौ ग्राम का डिब्बा आता है, डेढ़ चम्मच लेना है, ज्यादा कायम चूर्ण डेढ़ चम्मच, उसमें डेढ़ चम्मच मीठा सोडा मिला देना है, खाने वाला डेढ़ चम्मच खाने वाला सोडा 100 ग्राम कायम चूर्ण के अंदर मिला देना है, मिक्स कर दीजिए। रात को सोते समय मात्र एक हफ्ता आधा चम्मच गर्म पानी से लेना है। देखिएगा अद्भुत है ये पेट साफ करने के लिए। और एक बात और कहना चाहता हूं, यदि आपको सूर्य मुद्रा आती हो, सूर्य मुद्रा ऐसे बनेगी, देखिए ऐसे, ये सूर्य मुद्रा, तीनों उंगलियां ऊपर रहेगी और ये सूर्य मुद्रा है। लगातार 12 मिनट 12 मिनट 12 मिनट 12 मिनट का ये अभ्यास है। इस मुद्रा का लगातार 36 मिनट कुछ दिन अभ्यास कर लीजिए, कभी आपका पेट खराब नहीं होगा। सूर्य मुद्रा पेट के लिए रामबाण मुद्रा है। न मना रहे। बात करते हैं कर्क राशि। बारहवें भाव में चंद्रदेव, बारहवें भाव में चंद्रदेव बृहस्पति देव के नक्षत्रों में संचरण कर रहे हैं। समय प्रतिकूलता, परेशानी और कष्ट का संकेत है। अनावश्यक चिंताएं रहेगी, चोट की संभावना है, वाहन दुर्घटना है, कानूनी समस्याओं का संकेत है, सरकार से पंगा है तो मोटा नुकसान हो सकता है। आज कार्य में निवेश करना, कार्य में परिवर्तन करना, नौकरी में परिवर्तन करना समस्या और परेशानी का संकेत दे रहा है। रकम डूब सकती है, तथाकथित लोग आपसे धोखा कर सकते हैं, व्यर्थ का तनाव और स्वास्थ्य प्रभावित हो सकता है। आज सावधानी अपेक्षित भाई, चाहे विद्यार्थी हो, चाहे युवा, चाहे कोई भी हो, परेशानी है, क्या करें? बुजुर्गों की सलाह से काम करें, क्या ना करें, जोखिम के काम में हाथ न डालें। शुभ अंक सात, शुभ रंग क्रीम। भाग्य आपके पक्ष में तीस परसेंट लाभ का संकेत है कर्क राशि वालों। भगवान शिव के शिवलिंग पर बेलपत्र अर्पित करना उत्तम रहेगा। नमन बात करते हैं सिंह राशि। ग्यारहवें भाव में चंद्रदेव, ग्यारहवें भाव में चंद्रदेव बृहस्पति देव के नक्षत्रों में संचरण करें। सितारों की चाल अनुकूल है, रुके हुए सभी कार्य संपन्न होंगे, स्वास्थ्य उत्तम रहेगा, मानसिक तनाव से राहत मिलेगी, स्वजनों और मित्रों से मेलजोल और संपर्क बढ़ेगा और सभी प्रकार की बेगारता, बेचैनी, परेशानियां समाप्त होगी। बड़े लोगों की सराहना मिलेगी, प्रशंसा के पात्र बनेंगे। युवा विद्यालय कैरियर और एजुकेशन के दृष्टिकोण में मेहनत का पूर्ण फल मिलेगा। क्या करें? इच्छित वस्तु की प्राप्ति प्राप्ति के लिए पारिवारिक सलाह बहुत जरूरी। क्या ना करें? अनजान लोगों से मित्रता ना करें। शुभ अंक तीन, शुभ रंग बैंगनी। भाग्य आपकी पचहत्तर परसेंट लाभ का संकेत है सिंह राशि वालों। नारायण के श्री चरणों में कमल का पुष्प अर्पित करना आज शुभ रहेगा। नमन बात करते हैं कन्या राशि। दसम भाव में चंद्रदेव और दसम भाव में चंद्रदेव बृहस्पति देव के नक्षत्रों में संचरण करें, समय शुभ है। नौकरी में उन्नति होगी, उच्च अधिकारी का सहयोग प्राप्त होगा, विशेष कार्य और वार्ता में सफलता मिलेगी और नवीन कार्य संबंधी योजना से धन लाभ के साधन बढ़ेंगे और अपनों के साथ बैठने का मौका मिलेगा। शोध और उच्च अध्ययन के क्षेत्र में अध्ययनरत विद्यार्थियों को बेहतर परिणामों का संकेत है, सकारात्मक परिणाम मिलेंगे, चाहे नौकरी हो चाहे एजुकेशन का क्षेत्र। क्या करें? घर परिवार में शुभ और मांगलिक कार्य में परिवार का पूर्ण साथ दें। क्या ना करें? अपने अधिकारों का गलत प्रयोग ना करें। शुभ अंक छह, शुभ रंग नीला। भाग्य आपकी पक्ष में सत्तर परसेंट लाभ का संकेत है कन्या राशि वालों। आज गणेश जी को हल्दी वाली दुर्वा अर्पित करना उत्तम लाभ का संकेत है। नमन बात करते हैं तुला राशि। तुला राशि वालों के नौवें भाव में चंद्रदेव और नौवें भाव में चंद्रदेव बृहस्पति देव के नक्षत्र में संचय करें। गोचर इस बात का संकेत काम बनेंगे, आवश्यकताओं की पूर्ति होगी, लेन देन के मसले ठीक रहेंगे, धर्म कर्म में रुचि बढ़ेगी, संसानिध्य का मौका मिलेगा, लेकिन कारोबार में थोड़ा सा धैर्य रखना होगा। ताते पाव पसारी जाते लंबी छोड़।
सेहत के प्रति सचेत रहना होगा और अपनों के साथ, अपनों के साथ मधुरता से पेश आना होगा। वैसे अपनों का सहयोग अच्छा है और अपनों के सहयोग से संतान संबंधी परेशान से मुक्ति भी मिलेगी। विद्यार्थी और युवाओं के लिए मेहनत है, परिश्रम है, संघर्ष है, लेकिन मेहनत, परिश्रम, संघर्ष का जो फल है वो बहुत मीठा है। क्या करें? पारिवारिक जरूरतों को पूरा करें, क्या ना करें। वाणी और व्यवहार से किसी को कष्ट न दें। शुभ अंक तीन, शुभ रंग गुलाबी। भाग्य आपके पास पैंसठ परसेंट लाभ का संकेत तुला राशि वालों। आज माई के श्री चरणों में गुलाब की फूलमाला अर्पित करना उत्तम लाभ का संकेत है। नंबर नाइन। और बात करते हैं वृश्चिक राशि, अष्टम भाव में चंद्रदेव, अष्टम भाव में चंद्रदेव बृहस्पति देव के नक्षत्र में संचरण समय की प्रतिकूलता के बीच अचानक बनते हुए कार्य में व्यवधान होता होगा, मनोरथ सिद्ध नहीं होंगे, कारोबार में हानि होगी, कानूनी समस्या अटकेगी, लीगल मामलों की वजह से अनावश्यक तनाव है, पेपर वर्क को लेकर परेशानी का संकेत है, income tax, GST, sale tax आदि मामलों में विशेष सावधानी, धन का अपव्यय है, मानसिक और शारीरिक असंतुलन है, उच्च अधिकारी और अफसरों से संबंध न बिगड़े इस बात पर ध्यान देना पड़ेगा, कानूनी झंझटों से दूर रहना बहुत जरूरी है। क्या करें? किसी गरीब निधन व्यक्ति को दवा का दान दें। क्या ना करें? किसी अनजान व्यक्ति को अपने कार्य में शामिल न करें। शुभ अंक नौ, शुभ रंग मैरून। भाग्य आपके पक्ष में पैंतीस परसेंट लाभ का संकेत है। वृश्चिक राशि वालों, हनुमान जी के श्री चरणों में एक आठ चुटकी सिंदूर अर्पित करना उत्तम लाभ रहेगा आज ब्रह्म मुहूर्त में। नंबर नाइन बात करते हैं धनुराशि, सप्तम भाव में चंद्रदेव और सप्तम भाव में चंद्रदेव बृहस्पति देव के नक्षत्र में संचरण समय शुभ और अनुकूल है। कामकाज, कारोबार, नौकरी, राजनीति और कारोबार के क्षेत्र में सफलता मिलेगी, इच्छित धन की प्राप्ति होगी, भाई बंधुओं का सहयोग उन्नतिकारक होगा, यात्रा से लाभ मिलेगा, माता पिता का सहयोग मिलेगा। विद्यार्थी और युवाओं को कारोबार, नौकरी, व्यवसाय, शिक्षा के क्षेत्र में उन्नति के उत्तम अवसर मिलेंगे और प्रतिद्वंदियों पर विजय मिलेगी। क्या करें? सहकर्मियों की समस्या पर थोड़ा ध्यान दीजिए। क्या ना करें? स्वार्थ पर कोई काम नहीं करें। शुभ अंक सात, शुभ रंग सफेद। भाग्य आपके पक्ष में साठ परसेंट लाभ का संकेत है धनुराशि वालों। नारायण के श्री चरणों में आज नीले पुष्प अर्पित करना बड़ा शुभ रहेगा। नमन। और बात करते हैं मकर राशि, लेकिन उससे पहले हर रोज की तरह आपकी समस्याओं का समाधान। ईमेल जैसलमेर से है, सिंह साहब की मेल है। सिंह साहब का जो लग्न है वो मीन लग्न है और राशि वृषभ है। इस समय सूर्य में केतु की अंतर्दशा और उसके बाद शुक्र की अंतर्दशा आएगी और वो 21/12/2025 तक रहेगी। सिंह साहब का सवाल है कि कानूनी समस्याएं बहुत है, कानूनी समस्याओं के निवारण के लिए क्या करूं? ये बड़ा सार्वभौमिक सवाल है। अपनी मेहनत, अपने परिश्रम और ईमानदारी से काम करने के बावजूद यदि कानूनी समस्याएं पीछा नहीं छोड़ रही हो तो हर मंगलवार और शनिवार को 9 से 12 बजे के बीच में रात्रि में एक सुंदरकांड का पाठ लगातार 40 शनिवार 40 मंगलवार कर दीजिएगा, परेशान से मुक्ति मिल जाएगी। और सिंह साहब जिस तरह के घरे योगायोग है, आपके लिए उपाय रामबाण और सटीक होगा। नमो नारायण। बहुत से माता पिताओं ने एक सवाल भेजा कि संतान को शिक्षा में सफलता नहीं मिली, पढ़ाई में मन नहीं लग रहा है, अस्थिरता बहुत है संतान को, पढ़ाई में सफलता के लिए क्या करें? ये उपाय किसी भी शनिवार या शनि प्रदोष पर या अमावस्या दिन प्रारंभ करें। प्रातःकाल नित्य कर्म स्नान उपरांत भगवान शनिदेव की मूर्ति का स्पर्श करें, श्री चरणों में तेल अर्पित करें, भगवान शनिदेव का ध्यान करते शुद्ध आसन में बैठकर ओम शम अविद्या मूल नाशनाय नमः, इस मंत्र का 108 बार जाप करें। गरीब और निर्धन व्यक्ति को भोजन और वस्त्रों का दान दे दीजिएगा, कष्ट और परेशान से छुटकारा मिल जाएगा। ये हर शनिवार को करें और लगातार 40 शनिवार करें। आप दिल्ली एनसीआर में रहते हैं तो श्री शनिधाम शनि तीर्थ असोला फतेहपुर बेर में आपका स्वागत है। करी शनि भगवान के दर्शन पूजन तेलाभिषेक, कष्ट और परेशान से छुटकारा मिलेगा। नमो नारायण, नमो नारायण। बहुत से मित्रों ने एक सवाल किया है कि भोजन करते समय मुख किस दिशा में होना चाहिए। मित्रों साथियों, वास्तुशास्त्र का ये अकाट्य सत्य है कि भोजन करते समय हमेशा पूर्व या उत्तर की ओर मुंह होना चाहिए। दक्षिण और पश्चिम दिशा में भोजन करते समय मुंह नहीं होना चाहिए, ऐसा वास्तुशास्त्र कहता है। नमो नारायण। और बात करते हैं मकर राशि, छठे भाव में चंद्रदेव, छठे भाव में चंद्रदेव बृहस्पति देव के नक्षत्र में संचरण समय अनुकूल है। पारिवारिक संबंधों में माधुरता आएगी, शुभ और मांगलिक कार्य संपन्न होंगे, नौकरी में उन्नति और धन लाभ के अवसर मिलेंगे, धार्मिक यात्राएं होगी, शिक्षा और कैरियर और नौकरी के क्षेत्र में उत्तम अवसर और लाभ का संकेत है। शानदार सफलता है, लाभ है। क्या करें? पारिवारिक खुशियों में शामिल हो। क्या ना करें? लॉटरी में धन न लगाए। शुभ अंक पांच, शुभ रंग स्लेटी। भाग्य आपकी पचहत्तर परसेंट लाभ का संकेत है। मकर राशि वालों, शनिदेव की श्री चरणों में नीले पुष्प अर्पित करना बड़ा शुभ रहेगा। आज नमूने में बात करते हैं कुंभ राशि, पंचम भाव में चंद्रदेव, पंचम भाव में चंद्रदेव बृहस्पति देव के नक्षत्र में संचरण करें। समय कामकाज, कारोबार, नौकरी, व्यवसाय, समाज को लेकर उत्तम अवसर और लाभ का संकेत दे रहे हैं। नौकरी और सरकारी क्षेत्र में सुधार और सफलता है। सामाजिक और पारिवारिक जिम्मेदारी निभाने का अवसर मिलेगा। आय की प्राप्ति होगी। युक्ति और बुद्धि से अपने कार्य को संपन्न करने में आप सक्षम, लेकिन भावनाओं में बहकर निर्णय नहीं। संतान पक्ष पर ध्यान दीजिएगा। क्या करें? परिवार से समय व्यतीत करें। क्या ना करें? घर बैठे अनावश्यक भागदौड़ और परेशानी मोल न ले। शुभ अंक चार, शुभ रंग नीला। भाग्य आपके पक्ष में साठ परसेंट लाभ का संकेत है। कुंभ राशि वालों, पीले पुष्प भगवान शिव के शिवलिंग पर अर्पित करना उत्तम रहेगा। नमन बात करते हैं मीन राशि, चतुर्थ भाव में चंद्रदेव, चौथे भाव में चंद्रदेव बृहस्पति देव के नक्षत्र में संचरण समय प्रतिकूलता, परेशानी और कष्ट का संकेत है। अत्यधिक आत्मविश्वास, अहंकार, अग्रेशन, क्रोध, जल्दबाजी आज आपके लिए मुसीबत का कारण बनेगी। मन में ईर्ष्या और अहंकार रहा तो अपनों से मतभेद होगा, तनाव होगा और अपनों का साथ नहीं मिलने की वजह से हर जगह कहीं ना कहीं, कहीं ना कहीं कोई ना कोई उठापटक रहेगी। इससे बचने का प्रयास करें। बाहरी व्यक्ति आज आपका फायदा उठाना आपका प्रयास करेगा, इसलिए अपनों के साथ रहे। परिवार में किसी का स्वास्थ्य प्रभावित हो सकता है। आपकी लापरवाही, असावधानी दुख का कारण बनेगी। सरकारी तंत्र व्यवधान उत्पन्न कर सकता है। स्वयं के कारण जटिल समस्या में फंस सकते हैं भाई। लड़ाई झगड़े से दूर रहे और परिवार के साथ रहे। क्या करें? किसी विशेष कार्य के लिए समझौता करेंगे तो अच्छा होगा। क्या ना करें? धन का अपव्यय न करें। शुभ अंक सात, शुभ रंग हरा। भाग्य केवल आपके पक्ष में तीस परसेंट लाभ का संकेत है। मीन राशि वालों, नारायण के श्री चरणों में मोगरे के पुष्प अर्पित करना अति उत्तम लाभ मिलेगा और कष्टों से छुटकारा मिलेगा। नंबर फिर दर्शकों, मित्रों, साथियों, ये था बारह के बारह राशियों का राशिफल नक्षत्र गणनाओं के आधार पर मेरा निजी आंकलन। न भय, न भ्रम, न भ्रांति, न विवाद, न तर्क, शकन उपनयन गदगर आपका था, आपका है, आप ही का रहेगा। मानो न मानो ये आपकी मर्जी। हाँ, आंकलन मेरा था और मेरे से कोई भूल हो जाए तो दोनों हाथ जोड़ आपसे क्षमा मांगता हूँ। आप सुखी रहे, आप स्वस्थ रहे, समृद्धिशील रहे। शनिदेव के चरणों में मेरी प्रार्थना। न बना रहे। राजस्थान का हर व्यक्ति जानता है कि daati maharaj गायों से बहुत प्यार करते हैं, बेटियों से बहुत प्यार करते हैं।
हजारों सैकड़ों बेटियों के लिए जीवन के लिए मैंने अपना संपूर्ण जीवन दिया है। और ये मेरा शौक था, मेरी राष्ट्र की धरोहर थी और ये करना मेरा कर्तव्य और कर्म था। मैं आपको किसी वजह से नहीं सुना रहा हूँ, बस खाली बता रहा हूँ कि ये मेरा जीवन का लक्ष्य रहा है। मनुष्य हूँ और मानव होने के नाते मेरा कर्तव्य है कि मैं अपनी राष्ट्र की सेवा करूं। मैं इस राष्ट्र का नागरिक हूं। 30 सालों से मैं बेटी बचाओ और गौ सेवा में अपना जीवन इस राष्ट्र के साथ लगाया है। वर्तमान परिस्थितियां आर्थिक दृष्टिकोण से मेरी अनुकूल नहीं है। धन नहीं मांग रहा हूं कि मुझे आप पैसे दीजिए, नहीं, पहले भी कभी नहीं मांगा और अब भी मैं नहीं कह रहा हूं। और ये मेरा अहंकार नहीं है, क्योंकि धन को लेकर मैं राष्ट्र के सामने कभी नहीं आया था। हमेशा मैंने ये कहा कि साहब सेवा करिए आप, मैं भी सेवा करता हूं, आप भी सेवा करिए, धन नहीं चाहिए। लेकिन वर्तमान में जो आर्थिक परिस्थिति है वो मेरे को ये कहने के लिए मजबूर कर रही है कि शनिधाम गौशाला की गायें दुखी नहीं रहे, इसके लिए मुझे आपका सहयोग चाहिए। और सहयोग के लिए मैं स्वयं आपके साथ खड़ा हूं, आपकी समस्याओं के समाधान के लिए। भाई आप अपनी जन्म कुंडली का अवलोकन कराना चाहते हैं, आप अपनी जन्म कुंडली बनाना चाहते हैं, आपको बहुत सी चीजों की जानकारी चाहिए, तो मैं आपके साथ खड़ा रहूंगा, पूरे साल खड़ा रहूंगा, जब तक जीऊंगा तब तक खड़ा रहूंगा। नंबर आ रहा है, इन नंबरों पर संपर्क करिए, आप मेरे से बात करिए, लेकिन इसकी एवज में गायों के लिए चारे की व्यवस्था कर लीजिए। और इसीलिए मैंने कहा था कि भाई थोड़ा दिन इस समय मैं परेशानी में हूं और मेरी गायें चारों को लेकर थोड़ी सी परेशान हैं, ऐसा हृदय से आया। लोगों ने कहा कि राष्ट्र आपसे प्यार करता है daati maharaj, एक बार निवेदन करिए। तो मैं दान नहीं मांग रहा हूं, फिर भी मैं अभी भी मैं मेरा ये अहंकार नहीं है साथियों, मेरा राष्ट्र सर्वोपरि है। मैं ये नहीं कह रहा हूं, मैं ये कह रहा हूं मैं परिश्रम करूंगा आपके लिए और परिश्रम के एवज में गायों के लिए चारे की व्यवस्था करिए। शनि भगवान आपकी रक्षा करे और आपका जीवन सदा खुशियों से भरा रहेगा, ऐसा मेरा निवेदन। और वे लोग जो सक्षम है, सामर्थ्यवान है और जिन्हें daati maharaj के ज्योतिषीय समाधान की आवश्यकता नहीं, तो उनको मेरा प्रणाम। क्योंकि बहुत से लोगों को मैंने देखा है पिछले एक महीने में लगभग लगभग 20 से 25-50 लोग ऐसे भी हैं। मैं उन सब के प्रति अपना आभार प्रकट करता हूं और ये सहयोग मैं जीवन भर याद रखूंगा। मित्रों, समय ऐसा है कि मेरी परिस्थिति आर्थिक दृष्टिकोण से अनुकूल संकेत नहीं दे रही है, इसलिए मैंने राष्ट्र से कहा कि शनिधाम गौशाला में परेशानी नहीं चाहिए। सरकार सपोर्ट कर रही है, अपनी सीमाओं में रहते हुए जो सरकार करती है, लेकिन उससे पूरा नहीं पड़ता है, ये आप भी जानते हैं। शासन की अपनी एक सीमा है और अपनी मर्यादा है, और शासन के पास और बहुत से काम है। लेकिन फिर भी मैं आप सभी का धन्यवाद देते हुए हृदय से पुनः एक बार निवेदन करना चाहता हूं कि आपको लगता है कि daati maharaj के साथ शनिधाम गौशाला में खड़ा रहना है, नंबर है, जरूर सहयोग करें। मेरा कोई दबाव नहीं है, प्रार्थना थी। ओम नमो नारायण, ओम नमो।